वाइसे वैसे मियूआ 12 के काफी सारे नए फीचर जो है लीखों के सामने आ रहे हैं तो यहां पर एक फीचर यह है जो कि आपको मियूआ 12 के साथ देखने को मिलेगा जिसमें कि आप पोको एक्स्ट्रू जैसे फोन्स में जो डिस्प्ले की रिफ्रेश्च रेट है उसको है जो के मियूआ 11 अपडेट्स वाले चैनल पर है उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में है आप चाहें तो देख सकते हैं दूसरा जो है यह नया रीसेंट मीन्यू है जो कहा जा रहा है कि आपको देखने को मिलेगा जब मियूआ 12 आएगा उसके साथ तो यह कहीं न कह आपका यूज हुआ है टोटल में से ठीक है तो यह चीज जो है आई उस में नहीं होती थी दूसरा जो इसमें एक और चीज है वो यह है कि आप इसको कस्टमाइज कर सकते हो चाहो तो आप यहां पर जो है इसके जगा पुराना वाला मिन्यू ला सकते हो अब वह और से अश्मेज सकते हैं तो दोनों को ही आप यूज़ कर सकते हैं आपकि डिपंड करता है दूसरा चीस जो है व से कैमरा अप बट अब ये लोग क्या करने वाले हैं कि 64 MP हो या 49 MP हो उस option को उपर में करने वाले हैं तो आप इस screenshot में देख सकते हैं कि जो camera का option है वो नीचे की जगा उपर चला जाएगा तो ये आपको नए update में जो है देखने को मिलेगा MIUI 12 के साथ और leaks ये बता रही है कि MIUI 12 जल्दी ही आ जाएगा जल्दी का मतलब कितना जल्दी बहुत जल्दा जल्दी that means कि April के end तक chances है कि China के अंदर MIUI 12 को launch कर दिया जाएगा अब बाकी further देखते हैं कि क्या होता है वैसे तो बहुत सारी leaks आ चुकी है MIUI 12 को regarding जिन में से कई सारी के उपर मैंने वीडियो बनाया है अब आप सब वीडियो देखने जाओगे तो आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक करके आप लिंक पर क्लिक करके आप देख सकते हो 12 और प्लस डिवाइस लिस्ट के उपर हमने एक डेडिकेटड वीडियो बना रखी है आप उसको भी देख सकते हो और देख सकते हो कि क्या आपका फोन MIUI 12 के लिस्ट के अंदर आता है कि नहीं आता है वैसे तो अभी कोई ओफिशियल लिस्ट सामने नहीं आया है बढ़ हमने अपने एक्सपेक्टेशन और 5 साल के MIUI के रिकॉर्ड को देखते वे जो है उस लिस्ट को बनाया है और हमारे हिसाब से जिन फोन्स को मिलेगा उनको तो कनफर्म मिलेगा जिनको हमने नौट कनफर्म किया है उनमें से कुछ को मिल भी सकता है कुछ को नहीं भी म सकते हैं